हरे कृष्णा। अगर आप भी बाज़ार से अनहेल्दी या अनहाइजीनिक मिठाई नहीं लेना चाहते हैं, घर पर ही कुछ आसान सा टेस्टी बनाना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपके लिए है। बहुत ही टेस्टी है, बनाने में बेहद आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसके लिए आटा लगाकर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर 100 ग्राम मैदा लिया है। साथ ही हम इसमें एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। इसे हाथ से अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तकरीबन एक मिनट तक हमने आटे और घी को अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये देखिए इसमें अच्छे से मोयन हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका नॉर्मल आटा लगाकर तैयार करेंगे। जैसा हम नॉर्मली रोटी के लिए लगाते हैं, बिल्कुल इसी तरह से हमें इसका आटा लगाना है। और ये देखिए हमने आटा लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा देंगे और इसे ढक कर रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगा और तब तक हम इसके लिए STFFING की तैयारी करेंगे। पैन में एक छोटा चम्मच देसी घी डालेंगे, साथ ही इसमें एक चम्मच बेसन डालेंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। और देखिए तीन से चार मिनट ही हुए हैं और ये बेसन अच्छे से भुन गया है। इसमें यहाँ पर मावा डाल देंगे। ये 250 ग्राम मावा है, इसे मैं हाथ से क्रश करके डाल रही हूँ। इसे भी हम लो टू मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे। तीन से चार मिनट हुए हैं हमें इसे भूनते हुए और ये मावा अच्छे से भुन गया है। तो अब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। दो चम्मच बारीक कटे हुए काजू, तीन चम्मच बारीक कटे हुए बादाम डाल देंगे और एक चम्मच बारीक कटा हुआ पिस्ता डाल देंगे। साथ ही हम इसमें आधी छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे फ्लेवर के लिए और साथ ही एक चम्मच केसर वाला दूध डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम इसे इस बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे और ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। ये जो मिक्सचर है अब रूम टेम्परेचर पर आ चुका है। तो अब हम इसमें आधा cup Bura डाल देंगे। इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें अच्छे से बाइंडिंग भी आ रही है, तो यानी ये परफेक्ट है। अब हम इसे हाथ से इस तरह से टिक्की की शेप दे देंगे और इसी तरह से हम सभी घारी को तैयार करेंगे। घारी की STFFING के लिए हमने मावे की ये सात टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हम इन्हें फ्रिज में रख देंगे ताकि अच्छे से सेट रहेंगी। और अब हम आटा देख लेते हैं। आटे को हम एक बार दोबारा से मल लेंगे। हम इसमें से छोटी-छोटी लोई तोड़ लेंगे। इसमें से हमने सात लोई तैयार की हैं। हल्के गीले कपड़े से ढककर रख देंगे ताकि ये सूखेंगी नहीं। और इसमें से एक लोई लेंगे और अब हम इसे बेल लेंगे। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप इस पर मैदा लगा सकते हैं। देखिए ये ना तो बहुत ज़्यादा पतली होनी चाहिए ना बहुत ज़्यादा मोटी। और अब हम इसके ऊपर ये मावे की STFFING रखेंगे और इसके किनारों पर हम पानी लगाएँगे और इसे किनारों से इस तरह से उठाते हुए बीच में लाएँगे और इसे अच्छे से सील कर देंगे। आप इस समय बहुत ध्यान रखें कि इस समय हमें बहुत अच्छे से सील करना है, यानी जिस तरह से भी आप घर में स्टफ़ पराठा बनाते हैं या मोमोज़ बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से आप इसे सील करें, क्योंकि अगर ये सही से सील नहीं होगा तो इसे फ्राई करते समय इसमें ऑयल जा सकता है या फिर इसमें से STFFING भी बाहर आ सकती है। और बाकी की घारी भी हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई में ऑयल लिया है, साथ ही मैं इसमें एक चम्मच देसी घी डाल रही हूँ। ट्रेडिशनली इसे कैसे फ्राई करते हैं, इसके लिए हमने पोनी को पहले oil में डिप करके बाहर निकाल लिया है। अब हम इसके ऊपर ये घारी रखेंगे और कड़छी से हम इसके ऊपर ये गरम-गरम oil डालते जाएंगे या घी डालते जाएंगे। अगर आप घी में फ्राई कर रहे हैं तो हम इसे तब तक ऐसा ही करेंगे जब तक कि ये घारी ऊपर से अच्छे से फ्राई नहीं हो जाती। और ये देखिए, जब ये ऊपर से अच्छे से फ्राई हो गई है तो अब हम इसे पलट देंगे और दूसरी साइड भी हम सेम इसी तरह से बार-बार कड़छी से oil या घी डालते जाएंगे और इसे तब तक फ्राई करेंगे जब तक दूसरी साइड से भी अच्छे से फ्राई नहीं हो जाती। और ये घारी हमारी अच्छे से फ्राई हो गई है तो अब हम इसे निकाल लेंगे। लेकिन क्योंकि इस तरीके से फ्राई करने में टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, यानी एक घारी को फ्राई करने में मुझे तकरीबन सात से आठ मिनट लगे हैं, तो मैं दूसरे तरीके से आपके साथ शेयर कर रही हूँ। घारी लेंगे हम और इसे इस तरीके से हम oil में डाल देंगे। ये देखिए, हमारी सभी घारी अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं और अब हम इन्हें 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये थोड़ी सी ठंडी हो जाएंगी। कटोरी में एक चम्मच देसी घी ले लेंगे। अगर आपके पास मेल्टेड घी है तो आप उसे तीन से चार मिनट के लिए पहले फ्रिज में रखकर थोड़ा उसे सेमी सॉफ्ट कर लें। और अब हम इसमें एक छोटी चम्मच powder sugar डाल देंगे। ये नॉर्मल पिसी हुई चीनी है और इसे चम्मच से हम अच्छे से फेंटेंगे। हम इसे तब तक फेंटेंगे जब तक ये एकदम क्रीमी वाइट से कलर की नहीं हो जाती। इस काम में तकरीबन चार से पाँच मिनट लगेंगे। और ये देखिए, ये जो हमारा घी है एकदम क्रीमी वाइटिश हो चुका है और ये तैयार है। और अब हमने फ्रिज में से एक घारी भी निकाल ली है, ये भी थोड़ी ठंडी हो गई है। तो अब हम इसे इस तरह से घी के मिक्सचर में डिप करेंगे और चम्मच के पीछे वाले भाग से इस तरह से इसे स्मूथ कर देंगे। ये हमने सभी घारी को इसी तरह से कोट कर लिया है और अब हम इसे कटे हुए dry fruit के साथ garnish कर देंगे। इसे 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ताकि ये सब कुछ इसके ऊपर अच्छे से सेट हो जाएगा। और लीजिए, हमारी Surti Ghari बनकर तैयार है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। ये इतनी टेस्टी है कि शायद मैं इसे शब्दों में बयान ना कर पाऊँ। तो फ्रेंड्स, आप भी इस दिवाली पर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और इसके टेस्ट का अनुभव करें।
तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तीन cup चीनी डाली है, साथ ही इसमें ढाई cup पानी डालेंगे और इसमें कुछ केसर के धागे डालेंगे। इसे डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। और अब इसे गैस पर रख देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। ये देखिए, जब इसमें चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो गई है, इसमें तेज उबाल आ रहा है, तो अब इसे सिर्फ दो मिनट के लिए पकाएंगे, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं पकाएंगे। तो बस दो मिनट बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और अब इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची का पाउडर और साथ ही एक बड़ा चम्मच गुलाब जल डालेंगे। इसे डालना बहुत ज़रूरी है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। चाशनी तैयार हो गई है, इसे एक साइड में रख देंगे ढक करके। तो यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम Mawa लिया है। अगर आपके पास नॉर्मल Mawa है तो आप वो भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको गुलाब जामुन के लिए स्पेशली जो आता है, जैसे dhap Mawa बोलते हैं या जिसे hariyali mawa बोलते हैं, ये मिले तो बेस्ट है। अब इसे इस तरीके से मैश कर लेंगे। इसे हमें हथेली से अच्छे से मैश करना होता है। इस काम में काफ़ी मेहनत लगती है, तकरीबन सात से आठ मिनट आपको मलना होता है। तो इस काम को शॉर्टकट में हम करेंगे। इस मावे को मैं ग्राइंडर जार में डाल दूंगी और अब इसे हम पल्स पर ग्राइंड करेंगे ताकि जो Mawa है बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा बस कुछ सेकंड्स में ही।
और ये देखिए, मावा बिल्कुल स्मूथ हो चुका है और अब हमें इसमें पनीर डालना है। तो पनीर को पहले आप इस तरीके से टिश्यू पेपर पर या फिर किचन टॉवल पर रखकर इसका जितना भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर है वो ख़त्म कर लें। और अब इसे हम चाहे तो ग्रेट करके डाल दीजिए आप या फिर हाथ से इस तरीके से बस क्रम्बल करके इसमें मावे के साथ डाल देंगे और इसे भी हम पल्स पर ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, मावा और पनीर बिल्कुल अच्छे से एक सार हो चुका है, एकदम स्मूथ और एकदम सिल्की सा हो गया हमें इसमें मैदा डालना है। यहाँ पर मैंने एक चौथाई cup मैदा लिया है, चम्मच से नापेंगे तो चार चम्मच मैदा है। इसके साथ ही इसमें एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन दोनों चीज़ों को। आप चाहें तो छान भी सकते हैं। और मिक्स करने के बाद अब ये पनीर और जो मावे का मिक्सचर है, हम इसमें अच्छे से मिक्स करते जाएँगे और इसका बिल्कुल डो जैसा तैयार कर लेंगे। तो मिनिमम आप इसमें तीन चम्मच और मैक्सिमम छः चम्मच ही मैदा डालें। मैंने इसमें टोटल चार चम्मच ही मैदा डाला है। और ये देखिए हमारा डो बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है इस टाइम। तो अब हम इसे क्लिंग फिल्म में या फिर इसे किसी भी गीले कपड़े में अच्छे से ढक करके इस तरीके से 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। 10 मिनट बाद हम इसे एक बार निकाल करके फिर से मल लेंगे और अब इस डो को हम दो भागों में बांट देंगे इस तरीके से। और अब एक भाग लेंगे और इस तरीके से इसे रोल करेंगे और इसमें से हम छोटे छोटे पोर्शन निकालेंगे। जितने बड़े आपको गुलाब जामुन बनाने हैं, उतना पोर्शन आप इसमें से निकालें। मैं आज मिनी गुलाब जामुन बना रही हूँ तो इसलिए मैंने इसमें से छोटे छोटे पोर्शन निकाले हैं। अब हम इसे गीले कपड़े से ढक देंगे ताकि ये ऊपर से ड्राई नहीं होंगे। अब इसमें से एक पोर्शन लेंगे और इसे हाथ के बीच इस तरीके से अच्छे से मसलते हुए बिल्कुल इसकी छोटी सी बॉल बना लेंगे। बस आप ध्यान रखें कि इसमें क्रैक्स ना हो। अगर इसमें क्रैक्स आ रहे हैं तो समझ लीजिए कि जो डो है वो हल्का सा ड्राई है तो उसमें मॉइस्चर देने के लिए आप थोड़ा सा गुलाब जल या फिर दूध या फिर पानी डाल सकते हैं। बस कुछ बूंदें या फिर आधी छोटी चम्मच, बस जितना आपको ज़रूरत लगे। लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट बन रहे हैं। देखिए बिना क्रैक्स के तो इस तरीके से हम यहाँ पर सारी बॉल्स बना करके तैयार कर लेंगे। और अब हम इन्हें गीले कपड़े से ही ढक देंगे ताकि ऊपर से ड्राई ना हो। और यहाँ पर हमने गुलाब जामुन को फ्राई करने के लिए oil पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया है। oil जो है बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इस तरीके से हम इसमें छोटी सी बॉल डालकर देखेंगे। ये देखिए इसमें हल्के से बबल्स उठ रहे हैं। तो बस इतना ही आपको गर्म चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। और अब हम oil को इस तरीके से अच्छे से रोटेट कर लेंगे ताकि इसमें जो गुलाब जामुन है वो नीचे जा कर के चिपकेंगे नहीं। इस तरीके से एक एक करके गुलाब जामुन डालते जाएँगे और oil को इस तरीके से घुमाते जाएँगे। गुलाब जामुन नीचे जा कर के ना चिपकें, इसके लिए हमें एक तो पहला रीज़न ये है कि oil जो है आप फ्रेश ना लें, पहले यूज़ किया हुआ oil लेंगे तो गुलाब जामुन नीचे जाकर नहीं चिपकेंगे। या फिर बेस में आप दो से तीन पिंच मैदा छिड़क दें, तब भी जो गुलाब जामुन है वो नीचे नहीं चिपकते हैं। या फिर इस तरीके से चम्मच से आप oil को रोटेट कर लें। तो जो भी तरीका आपको अच्छा लगे आप कर सकते हैं। और अब चाशनी जो है यहाँ पर हल्की गुनगुनी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा ना तो गर्म हो और ना ज़्यादा ठंडी हो, क्योंकि गुलाब जामुन जैसे ही फ्राई हो जाएंगे हमें इसे सीधा चाशनी में डालने हैं, तो चाशनी हल्की गुनगुनी होनी चाहिए।
और यहाँ देखिए हमारे जो गुलाब जामुन हैं वो बहुत ही बढ़िया से कलर आ चुका है। तो इससे ज़्यादा हम इन्हें और ज़्यादा नहीं डार्क करेंगे कलर। तो इन्हें निकाल करके कुछ सेकंड्स के लिए हम चलनी को इस तरीके से साइड में लगाएँगे कढ़ाई के, ताकि इसमें जितना भी एक्सेस ऑयल होगा वो निकल जाएगा। और अब इन गुलाब जामुन को हम सीधा चाशनी में डाल देंगे जो कि हल्की गुनगुनी है। ये देखिए इस तरीके से हमने सारे गुलाब जामुन इसमें डाल दिए हैं और अब इन्हें अच्छे से इस तरीके से कर देंगे ऊपर से लेवल, ताकि जो सारे गुलाब जामुन हैं वो नीचे शुगर सिरप में चले जाएं। और इन्हें दो से तीन घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें या फिर आप इन्हें ओवरनाइट छोड़ देंगे तो ज़्यादा बेटर है, ये अच्छे से शुगर सिरप को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और ये सुबह मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए गुलाब जामुन कितने अच्छे से फूल चुके हैं, कितना परफेक्ट इनके ऊपर कलर आया है और इन्होंने शुगर सिरप अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है, यानी हमारे गुलाब जामुन एकदम परफेक्ट तैयार हुए हैं। तो ये देखिए, ये मैं आपको काट के दिखा रही हूँ, कितना मस्त है, मतलब एकदम से मुंह में घुल जाने वाला, अंदर तक अच्छे से पका हुआ है। तो फ्रेंड्स मैं तो इसे एंजॉय कर रही हूँ, इसका टेस्ट बेहद शानदार है।
तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर एक पैन में एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। इसे गैस पर रख देंगे उबलने के लिए। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम टू हाई रखेंगे। और ये देखिए दूध में उबाला आ चुका है। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे दो मिनट के लिए सिर्फ ठंडा होने देंगे। दो मिनट बाद ये मैंने पानी लिया है, इसमें तीन चम्मच पानी और तीन चम्मच सिरका है। इसे अच्छे से मिक्स कर लिया था और अब हम इसमें ये थोड़ा-थोड़ा सिरके वाला पानी डालेंगे और इसे चलाते रहेंगे। हमें दूध को फाड़ना है। दूध को फाड़ने के लिए आप चाहें तो नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसे तब तक डालें जब तक दूध अच्छे से ना फट जाए, और जब दूध फट जाए तो आप ये सिरके वाला पानी इसमें और ना डालें। ये दूध फट गया है तो अब हम एक बाउल के ऊपर छन्नी रखेंगे और साथ ही इसके ऊपर एक कपड़ा रखेंगे और इसे छान लेंगे। और अब हम छेने के ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे इस तरह से और चम्मच से इसे इस तरह से थोड़ा सा चला लेंगे। ऐसा करने से इसमें जो भी खट्टापन रहता है सिरके का वो निकल जाएगा। इस तरह से हमने छेने को दो बार अच्छे से धो लिया है और अब हम इसे हल्के हाथों से निचोड़ेंगे, यानी इसको कस के ना निचोड़ें, इसमें थोड़ा पानी हमें रहने देना है। और अब हम ये छेना इस बाउल में निकाल लेंगे। अब इसमें दो चम्मच मोटी सूजी डाल देंगे। मैं इसमें आज वन थर्ड cup देसी खांड डाल रही हूँ। अगर चम्मच से नापें तो ये पाँच चम्मच है। इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये मिक्सचर अभी काफ़ी गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें दो चम्मच ही छेने का बचा हुआ ही पानी डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह नॉर्मल पानी या फिर दूध भी डाल सकते हैं। ये हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे ढक देंगे और तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो हमने इसमें सूजी डाली है वो अच्छे से फूल जाएगी। केक टिन लिया है, इसमें हम देसी घी से पहले इसे अच्छे से ग्रीस कर देंगे। और अब मैं इसके ऊपर ये बटर पेपर लगा रही हूँ। अगर बटर पेपर ना हो तो आप इसमें प्लेन जो वाइट पेपर होता है बच्चों की कॉपी का वो भी यूज़ कर सकते हैं। हम एक भारी तले का बर्तन गैस पर रखेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह कोई कढ़ाई या पतीला भी ले सकते हैं। इसके अंदर ये वायर स्टैंड रखेंगे और इसे ढक देंगे और पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर गर्म कर लेंगे। बीस से पच्चीस मिनट हो चुके हैं और अब हम इस मिक्सचर में एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। अगर आप मेल्टेड घी डाल रहे हैं यानी पिघला हुआ तो आप दो चम्मच डाल लें। साथ ही हम इसमें आधी छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और अब हम इस मिक्सचर को केक टिन में डाल देंगे और स्पैचुला से ऊपर से इवन कर देंगे एकदम। अब हम इसे दो से तीन बार टैप करेंगे और साथ ही इसके ऊपर बारीक कटे हुए पिस्ता, बादाम और थोड़ा सा केसर डाल देंगे। अब हम इसे गर्म किए हुए पैन में रख देंगे और 30 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे, यानी बेक कर लेंगे। 30 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका ढक्कन हटाकर इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए जो इसके किनारे हैं गोल्डन हो चुके हैं। अब हम इसे इस तरह से चाकू डालकर चेक करेंगे। चाकू पर हल्का सा लगा हुआ है, लेकिन कोई बात नहीं, क्योंकि अभी ये गर्म है और अपनी हीट में ये थोड़ी देर और पकता भी रहेगा। तो अब हम इसे और ज़्यादा नहीं पकाएंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे हम बाहर निकाल लेंगे। अब हम इसके किनारे इस तरह से छुड़ा लेंगे और इसे प्लेट पर इस तरह से डीमोल्ड कर लेंगे। और अब हम इसका बटर पेपर हटा देंगे। ये देखिए इसके ऊपर कितना बढ़िया कलर आ चुका है, ये यानी अच्छे से बेक हुआ है। और ये हमारा Chhena Poda यानी चीज़ केक बनकर तैयार है। और अब हम इसके ऊपर garnish के लिए थोड़ा सा चांदी का वर्क लगा रहे हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। और अब हम इसे पीसेस में कट कर लेंगे। ये देखिए अंदर से कितना ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट है बिल्कुल। तो फ्रेंड्स, आप इस Chhena Poda की रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा। और तो चलिए फिर जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। हमने कढ़ाई में एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। अब हम इसे गैस पर उबलने के लिए रख देंगे। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे। ये देखिए दूध में उबाला आ चुका है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। दो से तीन चुटकी फिटकरी हम इस कटोरी में डालेंगे। इसमें एक चम्मच पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब ये फिटकरी वाला पानी हम इस गर्म दूध में डालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके और इसे साथ-साथ अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। और ये देखिए दूध में हल्का सा दाना पड़ चुका है, हमें बिल्कुल ऐसा ही चाहिए। तो अब हम इसमें फिटकरी का पानी और नहीं डालेंगे। और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि अपनी ओरिजिनल क्वांटिटी से आधा नहीं रह जाता। हमने दूध को 15 से 20 मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर उबाला है और ये देखिए ये अपनी ओरिजिनल क्वांटिटी से आधा रह गया है। अब हम गैस पर एक कढ़ाई या पैन रखेंगे, इसमें आधा cup चीनी डालेंगे। अगर वेट में नापें तो ये 100 ग्राम चीनी है और इसे इस तरह से फैला कर डालेंगे और इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर पहले हम हल्का सा गर्म होने देंगे। और ये देखिए थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि चीनी मेल्ट होनी शुरू हो गई है। तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए मेल्ट होने देंगे। अभी हम इसमें चम्मच या स्पैचुला कुछ भी नहीं लगाएंगे, वरना जो चीनी है वो बहुत हार्ड हो जाती है। और देखिए चीनी जब मेल्ट होने लग गई है तो हम कढ़ाई को हैंडल से पकड़ के इस तरह से रोटेट करेंगे, यानी हल्का हल्का सा घुमाएंगे ताकि चीनी इवनली और अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। आप बहुत ध्यान रखें कि इस समय हमें गैस का फ्लेम लो रखना है और इसे लो फ्लेम पर हल्का सा मेल्ट होने तक पकाना है। और ये देखिए चीनी में हल्का सा गोल्डन कलर आ चुका है। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे दूध में डाल देंगे। दूध में डालने पर इसमें हल्के से बबल्स उठते हैं, तो आप बहुत ध्यान से डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। और ये देखिए पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इसमें फ्लेवर के लिए एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल रहे हैं।
और साथ ही इसमें एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। अगर आप मेल्टेड घी यूज़ कर रहे हैं यानी पिघला हुआ तो आप इसमें दो चम्मच घी डालें। देसी घी डालने से थापड़ी पेड़ा में ग्लेज भी आ जाती है और साथ ही लंबे समय तक सॉफ्ट और मॉइस्ट बना रहता है। और ये देखिए, ये मिक्सचर अच्छे से पक गया है और ये पैन भी एक तरह से छोड़ने लग गया है और ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो जाता है। तो अब मैं यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी और ये मिक्सचर को हमने रूम टेम्परेचर पर बिल्कुल ठंडा कर लिया है। अब हम हाथ पर थोड़ा सा घी लगा लेंगे और इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसे हाथ के बीच इस तरह से रोल करते हुए इसे पेड़े की शेप दे देंगे। आप चाहें तो इसे बर्फ़ी वाली ट्रे में सेट करके इसकी बर्फ़ी भी बना सकते हैं या फिर इसके जो पेड़े की शेप है वो भी अपनी पसंद से छोटा या बड़ा रख सकते हैं। और अगर ये मिक्सचर हाथों में ज़्यादा चिपक रहा हो तो आप इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख देंगे तो आप इसे आसानी से पेड़े बना सकते हैं। और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा कटे हुए dry fruit लगा देंगे इस तरह से और आप इसे चांदी के वर्क से भी सजा सकते हैं। और लीजिए हमारे थापड़ी पेड़ा बनकर तैयार हैं। ये मैं आपको तोड़कर दिखा रही हूँ। ये देखिए अंदर से कितने ज़्यादा सॉफ्ट, मॉइस्ट और दानेदार हैं।
अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.